हेलो मेरे प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे। मैं हरीश साहू Abhipsa Education For Excellence की इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में आपका हार्दिक स्वागत करता हूँ। तो भाई आपकी पढ़ाई ज़बरदस्त चल रही होगी। तो भाई मैं बात कर रहा था किसके बारे में, हम बात कर रहे थे कक्षा 10वीं Science के बारे में बात कर रहे थे। किसके बारे में? कक्षा 10वीं Science का जो कि एग्जाम कब है, 13 मार्च को है। अब इसका Preparation आप तो कर ही रखे होंगे, पूरा पूरा फरवरी के एंड तक आप पूरा पढ़ लिए होंगे, जितना पढ़ना था जैसा पढ़ना था कर लिए होंगे। थोड़ा बहुत रह गया होगा उसको आप जो बीच में गैप है उसमें पढ़ लेंगे थोड़ा बहुत, या तो फिर जो 2 दिन का बचा हुआ है, कौन सी तारीख, 11 और 12 तारीख, कौन सा आपके जो इस मार्च का 11-12 तारीख है, उसके बाद जो 13 तारीख है उस दिन तो आपको जाना ही है युद्ध के मैदान में, है ना। तो 11-12 तारीख को पूरा जबरदस्त तरीके से आपको पढ़ना ही है। तो कुछ जो बेसिक क्वेश्चन था और जो कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है उसके बारे में आज हम लोग चर्चा करेंगे और क्या करेंगे उस पर हम लोग थोड़ा रिसर्च करेंगे। कैसे रिसर्च करेंगे सर? हमें थोड़ा जानकारी लेना है उसके बारे में और कैसे एक्सपेक्टेड क्वेश्चन आ सकती है इस पर भी चर्चा करेंगे और ज़्यादा आपका माइंड सेट भी खराब नहीं करते हुए हम चर्चा करेंगे और क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। भाई माइंड सेट कैसे खराब नहीं होगा भाई? भाई आपको माइंड सेट जो है, जितना ज़्यादा क्वेश्चन करोगे ज़्यादा क्वेश्चन में आपको क्या होगा, दिमाग लगेगा। हम कम ही क्वेश्चन करेंगे लेकिन सटीक क्वेश्चन करेंगे, जिससे क्या होगा आपको ये समझ में आ जाएगा। उस टाइप के क्वेश्चन अगर आ रहे हैं एग्जाम में तो आपको तुरंत ही बेनिफिट हो मिलेगा या फिर आपको आपके सबकॉन्शियस माइंड में उस बारे में जानकारी मिल ही जाएगी, तो आप अच्छे से सॉल्व कर लेंगे। तो चलो भाई चालू करते हैं आज कुछ बेसिक क्वेश्चन जो कि किससे रिलेटेड है भाई, अध्याय नंबर 4, कौन से तत्वों का आवर्ती वर्गीकरण से रिलेटेड है। तो चलो चालू करते हैं भाई। क्या है सर, कुछ महत्वपूर्ण टॉपिक के अंतर्गत हम देखेंगे पीरियोडिक टेबल, जिसने, जिसको किसने दिया था भाई, आधुनिक आवर्त सारणी को किसने दिया था, सर मोस्ले ने दिया था। ये तो पता ही है ना आपको, पूरा क्लियर है इसके बारे में जानकारी तो पता ही होगा ना भाई। हाइड्रोजन हीलियम से लेकर पूरा आपका पीरियोडिक टेबल ये तो पता ही होगा। हाइड्रोजन से लेकर आपको याद करना है जिंक तक, अच्छे से याद कर लो बच्चा, फिर बाकी का, बाकी का मैं ट्रिक बता दूंगा या फिर ट्रिक तो आपको पता ही होगा, देख लेंगे। अभी ट्रिक याद करने की जरूरत नहीं, आप पढ़ के भी आए होंगे, है ना। अभी हम कुछ चर्चा करने वाले हैं, इस पर चलेंगे। जैसे कि मैं बता दूं, जो हाइड्रोजन है आपको परमाणु क्रमांक नंबर 1 है और हीलियम परमाणु क्रमांक नंबर 2, लिथियम से लेकर नियान तक चलोगे तो 10, उसके बाद सोडियम 11 है, उसके बाद आप चलोगे कहाँ 18 आर्गन। अब ये जो है यहाँ तक तो इजीली याद हो, याद हो जाता है आपको। फिर बात आती है कहाँ से सर, पोटेशियम और कैल्शियम से। पोटेशियम कैल्शियम के बाद स्कैंडियम से लेकर आपको याद करना है मेन रूप से जिंक तक अच्छे तरीके से। फिर ये जो क्या हुआ, याद कैसे हुआ, ये परमाणु क्रमांक के आधार पर याद कर लेना, क्योंकि आपको इसका और इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ही पूछेगा, इससे ज्यादा बाहर का क्वेश्चन पूछता ही नहीं है बोर्ड। लेकिन फिर भी आपको याद करना है तो क्या करना पड़ेगा भाई, यहां से लेकर ये भी पता होना चाहिए, ताकि ये क्वेश्चन पूछ देंगे कि वर्ग में क्या होती है, आयनिक, आयनिक त्रिज्या क्या होती है, इलेक्ट्रॉन बंधुता क्या होती है, ये सब क्वेश्चन आता है जो कि 4 नंबर से रिलेटेड रहता है। चलो हम उस पर न जाते हुए हमें अभी सिर्फ चर्चा करते हैं इलेक्ट्रॉनिक विन्यास पर चर्चा करते हैं और कैसे वो प्रश्न पूछा जाता है कि कैसे इसका आवर्त में कौन सा होगा, ये जो क्वेश्चन है जो बेसिक क्वेश्चन है उस पर चलेंगे और थोड़ा जानकारी लेंगे। तो देखिए हम जैसे कोई भी जैसे उठा दिए क्या, कोई भी तत्व उठा दिए, जैसे कि मैग्नीशियम, है ना। परमाणु क्रमांक कितना है बच्चा? बारह है, तो पता ही है। परमाणु क्रमांक कितना है मैग्नीशियम का सर? वो है बारह। बारह जो है वो क्या है बच्चा? बारह जो है परमाणु क्रमांक है। किसका भाई? मैग्नीशियम का, है ना, ये तो आपको पता ही है। अब सर ये जो मैग्नीशियम है जिसका परमाणु क्रमांक बारह है, है ना, वो जो है कैसे क्वेश्चन पूछा, ये बोल दिया कि ये किस आवर्त में है, है ना। अब देखो कुछ बेसिक क्वेश्चन आपको पता ही है, फिर भी मैं बता चलता हूं कि ये जो है आपका पीरियोडिक टेबल है, अगर सॉरी ये थोड़ा सा मिटा देता हूं, <clears throat> हाँ ये जो आपका पीरियोडिक टेबल है, पीरियोडिक टेबल आपका आवर्त सारणी जी, उसके अंतर्गत ऐसे चलूं तो ये वाला जो पोर्शन है, है ना, जो हॉरिजॉन्टल लाइन है, उसको क्या बोलता हूं मैं? उसको मैं बोलता हूं आवर्त बोलता हूं, आवर्त। और जो आपका वर्टिकल लाइन है, है ना, ये वाली, उसको मैं क्या बोलूंगा बच्चा? उसको मैं बोलूंगा वर्ग। और बेसिक क्वेश्चन में क्या पूछते थे सर, आधुनिक आवर्त सारणी में कितने वर्ग हैं? तो Answer क्या है? एटीन वर्ग। और आवर्त जो हॉरिजॉन्टल लाइन है वो कितना होता है? सात, ये तो पता ही है, ठीक है। अब क्वेश्चन पूछ दिया जिसका परमाणु क्रमांक बारह है वो मैग्नीशियम है, ये भी पूछता है कि ये बारह है वो कौन सा परमाणु है, तो आपको क्या कहां तक याद है? आपको याद है क्या? आपको बीस तक का पूरा अच्छे से याद होगा या फिर याद नहीं होगा तो भी याद कर लो बच्चा। Hydrogen, helium, lithium, beryllium, boron, पहले ये पांच को याद करना है ना, एक दो तीन चार, ये हुआ पांच, क्लियर। फिर बोरान के बाद चलना सीधा carbon, carbon, nitrogen, oxygen, fluorine, neon, ये हुआ कितना बच्चा है? शुरू से चलोगे तो ये हो गया दस, दस तक पहले चलना, अपना गाड़ी यहां तक आके टिका देना भाई, नौ दस, ठीक है। फिर ये कंप्लीट करने के बाद आपको चलना है ग्यारहवां वाला लाइन में चलना है, ठीक है। फिर कैसे चलोगे? ग्यारहवां लाइन कैसे होगा सर? सोडियम से चालू होता है, सोडियम, मैग्नीशियम, एल्यूमिनियम, सिलिकॉन और फास्फोरस, फास्फोरस के बाद sulphur, chlorine, argon, potassium, calcium. कितना है सर ये? ग्यारह, बारह, सॉरी बाईस लिख दिया, देखो तो बाईस है, ये जो है बारह है ना, मैग्नीशियम भी मिट गया, देख रहे हो, इसको मिटा देता हूँ, चलो हम्म, ये हो गया क्या बच्चा? ये हुआ मैग्नीशियम, है ना, बारह, फिर तेरह कितना है? एल्यूमिनियम का है, फिर चौदह, पंद्रह, सोलह, सत्रह, अठारह, उन्नीस और ये बीस। यहां तक आपको पूरा याद कर लेना बच्चा किसी भी हाल में, और याद कर ही लियोगे तो बहुत अच्छी बात है भाई, और याद करना ही है आपको। अब क्वेश्चन सर जनरली यहीं से आया है, ये बीस का ही आपको याद करना है, इसी से ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया है। लेकिन फिर भी अगर क्वेश्चन जो है बढ़ा दिया जाए, बोर्ड जो है क्वेश्चन को बढ़ा दिया लेवल को, कैसे करोगे? तो उस टाइम में आपको इक्कीस बाईस से लेकर आपको जिंक तक भी याद करना पड़ेगा बच्चा। कैसे करोगे भाई? यहां तक बात हो गई कैल्शियम तक बीस, उसके बाद स्कैंडियम है ना, Titanium, vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper और ये जिंक। कहां तक की बात हो गई सर? 21, 22, 23, ये वेनेडियम है ना, वी है ये वी, 24, 25, सर ये 24 25 क्या है? परमाणु क्रमांक है भाई, कंफ्यूज नहीं होना है। 26, 27, 28 और 29 और ये 30। यहां तक की बात समझ में आई बच्चा? अब ये तो हुआ सर क्या, ये हुआ प्रथम 30 तत्वों के नाम, प्रथम 30 तत्वों के नाम और उसके क्या है ये, उसके संकेतिक जो संकेत एलिमेंट के जो संकेत है, मतलब सोडियम को कैसे व्यक्त करते हैं, स्कैंडियम को कैसे व्यक्त करेंगे, ये है ना। तो ये तो पता ही चल गया आपको और ये पढ़ के भी आए होंगे भाई, ये मान के चल रहा हूं मैं, अगर नहीं पढ़े होंगे तो अभी जान भी गए, ठीक है। अब इतना बेसिक चीजें सर हम तो जानेंगे ही जानेंगे बोलोगे, है ना, तो फिर भी मैं रिकॉल करा दिया, 30 तक याद ही करना है आपको, ठीक है। 30 तक याद करके चलना ही है, क्योंकि क्वेश्चन जो 4 नंबर के पूछेगा, जब तक ये याद नहीं आपको तो आगे नहीं बढ़ पाओगे भाई, ठीक है। अब ये तो हुआ बात, ठीक है सर। अब मैं क्या करूंगा, अब इससे क्वेश्चन कैसे बारी बारी से उठा देता है उस पर चलेंगे भाई, कैसे। अब वो बोलता है कि जो आपका परमाणु क्रमांक जो 28 है वो किसका बोल दिया, क्या बोलोगे भाई, सीधा बोल रहा है आपको निकिल है। उसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसे करोगे उसको भी पूछ दिया। तो बारी बारी चर्चा करेंगे तो हम पहले से छोटे से चलते हैं, छोटे से चलेंगे तो पता चलता है सर वो बोलता है चौथा नंबर का देखो जो चौथा दिख रहा है आपको वो किसका, कौन से तत्व का परमाणु क्रमांक चौथा है या फिर 4 है बोल दिया, है ना। चलो देखो भाई, अब बोला कौन सा तत्व का परमाणु क्रमांक 4 है तथा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कीजिए, विन्यास करते हुए हमें क्या करना है, इसका उसका बताना है, हमें आवर्त बताना है। चलो करते हुए आवर्त व वर्ग को बताओ, आवर्त तथा वर्ग को भी बताइए, तथा वर्ग को बतलाइए। ये प्रश्न पूछ दिया बच्चा, ठीक है। अब ये क्वेश्चन है आपका, चलो जितना भी नंबर की बात ही बात है, हमें क्या पूछा गया है सर, कौन से तत्व का परमाणु क्रमांक 4 है तथा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करते हुए आवर्त तथा वर्ग को बतलाइए, वो कौन सा आवर्त में है और कौन सा वर्ग में है। तो मैं क्या करूंगा, मुझे तो सर 30 तक की याद ही है, कैसे, हाइड्रोजन हीलियम लिथियम बेरिलियम से चलता जाऊं तो मैं जिंक तक पूरा याद करके रखा हूं। अगर आपको 30 तक भी याद नहीं है फिर भी आप 20 तक भी करोगे तो भी काम चल जाएगी। और जैसे आप बोलोगे परमाणु क्रमांक 4 बोल दिया, मतलब आपको पता चल रहा है सर ये शुरुआती ही दौर में आने वाला है। अब शुरुआती दौर में आएगा तो ये क्या पता है हमें, पता है सर आवर्त सारणी का सबसे अच्छा तरीका मुझे ये है कि प्रथम आवर्त में ये आवर्त नंबर यहां से देखो बच्चा, ये आवर्त नंबर एक है, दो, ऐसा बात कर रहा हूं ना मैं, ऐसा कंफ्यूज मत होना, ऐसा नहीं बदल लेना। एक आवर्त, दो आवर्त, तीसरा नंबर का आवर्त, चौथा, पांचवा, ये हुआ छठवा और ये हुआ सातवां। क्लियर हुआ बच्चा? अब शुरू की क्या याद रखना, शुरू जो दो तत्व है हाइड्रोजन और लिथियम, वो प्रथम वर्ग वो आवर्त में आता है। अब दूसरा आवर्त कितने तत्व है सर? दूसरे आवर्त में है टोटल आपका कितना तत्व है भाई? आठ तत्व, लिथियम बेरिलियम से नियान तक। मतलब शुरू के जो दस तत्व है बच्चा, वो अकेले ही दो आवर्त में ले लिया, ये तो पता ही है बेसिक जानकारी है ना। अब सर चार नंबर है परमाणु क्रमांक, तो वो किसमें आता होगा? तो दिमाग लगाओ, पहला पहला आवर्त में कौन कौन आ जाता है सर? हाइड्रोजन और लिथियम आ जाता है। अब लिथियम सॉरी हाइड्रोजन और हीलियम आ जाता है। अब चालू होता है लिथियम से, खत्म होता है कहाँ सर? नियान तक, दूसरा आवर्त में, है ना। तो इसमें आता होगा परमाणु क्रमांक चार। ये कॉमन सेंस है, अगर आपको ये याद है आपको तो प्रेडिक्टेबल, अगर आपको याद भी नहीं है तो भी कोई दिक्कत नहीं है। अब हम चलते हैं इस पे। सर ये तो मुझे पता है चार है परमाणु क्रमांक, तो ये पता है सर, तो मैं कक्षा नौवीं में, है ना, Class-10th में मैंने डिस्कशन किया था किसके बारे में भाई, या तो फिर आपको पढ़ के आए होंगे, आपके कोई भी फैकल्टीज जो थे, जो Science के टीचर थे नाइन्थ में, वो बताया ही है कि सबसे पहले क्या करते हैं, कोई भी परमाणु क्रमांक बोल दिया है तो उसको सबसे पहले क्या करना है भाई, उसका करना है हमें इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करना है। अब इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है भाई, पूरा बोरबरी योजना ये सब आधारित था इसमें। फिर चार है सर, तो पहले मुझे पता है प्रथम कोष में सिर्फ दो इलेक्ट्रॉन आती है, प्रथम कोष में दो इलेक्ट्रॉन आती है और दूसरे कोष में जो बचा हुआ इलेक्ट्रॉन है वो आता है, ये तो पता ही है सर। और वो अधिक नहीं होना चाहिए किससे, आठ से। तो करो ना भाई, पहले तो दो हो गया तो दूसरे कोष में क्या आएगा बच्चा, दो पहले हो गया, दो बच गया, कितना आएगा, दो। तो प्रथम कोष में, ये प्रथम कोष में कितना आ गया, दो इलेक्ट्रॉन। दूसरे कोष में कितना आया सर, प्रथम कोष लिख दूं, ये समझ रहे हो ना, जो चार है वो परमाणु क्रमांक मतलब चार, चार इलेक्ट्रॉन होता है उसमें। इलेक्ट्रॉन कैसे बोल दिया ये मत बोलना भाई, परमाणु क्रमांक जितना है ये पता है कि नहीं, परमाणु प्रोटॉन की संख्या कितना होती है, जितना परमाणु क्रमांक है, बेसिक जानकारी ये पता ही होना चाहिए ना। फिर द्वितीय कोष में कितना है बच्चा, द्वितीय कोष में भी दो इलेक्ट्रॉन होगी सर, ठीक है। अब क्या पता चला मुझे सर कि टोटल कितना कोष हो रहा है सर, एक कोष, दो कोष, और अंतिम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन हो रहे हैं सर, दो इलेक्ट्रॉन हो रहा है, ठीक है। तो मैं क्या कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर दिया, ये ठीक है सर। चार है मुझे याद था सर, तो ये बेरिलियम है पहला आंसर, दूसरा इलेक्ट्रॉनिक विन्यास ये भी कर दिया सर, ठीक है। अब क्या करता है, वो कौन सा आवर्त में होगा तथा क्या होगा, वर्ग में होगा, बतलाइए। तो भाई दो, देखो नंबर ऑफ कोष, कितना कोष है इसमें, एक कोष दो कोष दिख रहा है, और अंतिम इलेक्ट्रॉन किसमें आ रहा है, अंतिम इलेक्ट्रॉन में, सॉरी, अंतिम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं? दो इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं। क्या कुछ समझ में आ रहा है बच्चा? देखो, हाइड्रोजन, हीलियम, लिथियम, बेरिलियम, अंतिम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन आ रहे हैं सर? दो इलेक्ट्रॉन आ रहा है। तो मतलब दो इलेक्ट्रॉन आ रहा है, वो जो कि किसमें आ रहा है भाई? अंतिम कोष में। अगर वो तीन इलेक्ट्रॉन आता या तो फिर सात इलेक्ट्रॉन आता अंतिम कोष में, तो वो कहा जाता है सर? वो जाता किसमें भाई? वो आता आपके जो सेवन ए करके जो लिखा हुआ है, या फिर ये बोलूं सत्रहवें वर्ग के तत्व में आएगा, है ना, सत्रहवें वर्ग के तत्व में आता है, जिसमें अभी मैं थोड़ी देर बाद चलने वाला हूं, है ना। तो अंतिम जो इलेक्ट्रॉन वो क्या बता देता है? अंतिम कोष के जो इलेक्ट्रॉन है वो बताता है किसको बच्चा? अंतिम कोष के जो इलेक्ट्रॉन है वो बताता है हमें किसके बारे में, कि वो कौन से वर्ग में आएगा। और जितना नंबर का कोष बनेगा, जितना कोष बनता है, है ना, कैसे कोष सर? ये अगर नाम बताओ तो ये प्रथम कोष, द्वितीय कोष को मैं के और एल भी व्यक्त कर सकता हूं भाई, के और एल, ये तो पता ही है ना बेसिक्स क्या। <clears throat> ये जो है आपका क्या है भाई, कोई भी आपका परमाणु है, उसके अंदर में ये आपका क्या है, न्यूक्लियस है। फिर इसे कोष में बारी बारी बांटूं तो पहले वाले कोष को के बोलूंगा, दूसरे को एल बोलता हूं, और तीसरे कोष को एम से व्यक्त करता हूं, और चौथे कोष को एन से व्यक्त करता हूं, ठीक है। तो प्रथम कोष में कितने इलेक्ट्रॉन है सर? दो इलेक्ट्रॉन है। कलर बदल देते हैं भाई, कलर बदल के बता देते हैं सर कितने इलेक्ट्रॉन है, दो इलेक्ट्रॉन है, एक इलेक्ट्रॉन, दो इलेक्ट्रॉन। द्वितीय कोष में कितने इलेक्ट्रॉन है सर? एक, दो इलेक्ट्रॉन। नंबर ऑफ कोष कितने है बच्चा? एक, दो। क्लियर हुआ? यहां पता चला दो है सर। दो अगर कोष है यहाँ, दो अगर कोष है और प्रथम कोष में दो इलेक्ट्रॉन, द्वितीय कोष में दो इलेक्ट्रॉन है, तो द्वितीय कोष जो कि अंतिम है, अंतिम में दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब ये बता रहे हैं सर किसको, ये बता रहे हैं आपके जितने इलेक्ट्रॉन वो बता रहे हैं किसको भाई, आपके वर्ग को, और कोष को बता रहा है किसको, आवर्त को। तो सर दो कोष दिख रहा है तो दो कोष, दो दूसरे नंबर का आवर्तम होगा, एक और दो। पहला बात समझ में आया। दूसरा क्या, दो इलेक्ट्रॉन है अंतिम कोष में, दो इलेक्ट्रॉन है सर, तो कौन सा आवर्त को बताएगा, दूसरे नंबर का। तो बेरिलियम यहाँ पर दिख गया। क्लियर हुआ बच्चा? देखो 2022 में क्वेश्चन पूछा गया था, उस पर चलते हैं। एक तत्व का परमाणु क्रमांक 11 है, ठीक है, इस तत्व को पहचान कर नाम लिखिए। परमाणु क्रमांक 11 है बच्चा, देखते ही पता चल गया सर परमाणु क्रमांक 11 किससे, मतलब सोडियम है, एक नंबर मिल गया भाई। चलो, आधुनिक आवर्त सारणी में इस तत्व के समूह की संख्या क्या होगी? समूह मतलब वर्ग की संख्या क्या होगी बोल रहा है, वर्ग की संख्या क्या होगी बोल रहा है, समझे बच्चा? वर्ग, अब वर्ग के लिए क्या करना पड़ता है बताओ भाई। अंतिम कोष में जो इलेक्ट्रॉन है वो मुझे पता चलेगा तो सर तब मैं वर्ग को बता पाऊंगा। देखो भाई क्या है सर, परमाणु क्रमांक कितना है इसका, परमाणु क्रमांक है इसका 11।
आंख मूंद कर हमारा पहला काम है सर, क्या हमें करना है इसका इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, सबसे पहला काम। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कितना होगा भाई, ग्यारह है तो दो, फिर आठ और एक, ये पता ही है इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कैसा होता है। पहला कोष है ये प्रथम, ये है द्वितीय और ये है बच्चा तृतीय कोश। ये बात समझ में आई? के एल एम, ठीक। एन कोष और होता तब बात की बात है, हम जाते हैं इक्कीस बाईस में जाते तब आता, ठीक है। ये हुआ सर, यहां तक की बात समझ में आई। अब अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना है बच्चा? अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन की संख्या कितना है भाई देख लो। अंतिम कोष में जो इलेक्ट्रॉन की संख्या है वो कितना है सर? एक है, एक इलेक्ट्रॉन मौजूद है, ठीक है, एक इलेक्ट्रॉन अंतिम कोष में। अब वो क्या पूछता है सर, वो पूछ रहा है साथ में कि उस वर्ग के समूह की संख्या बताइए। तो सर अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन एक ही है, अंतिम कोष का इलेक्ट्रॉन बताता है वर्ग की संख्या को, तो भाई एक ही इलेक्ट्रॉन है तो कौन सा वर्ग में आएगा? प्रथम वर्ग में आएगा बच्चा, ये तो पता ही है ना बेसिक जानकारी। फिर ये आ गया सर प्रथम में, तो मतलब क्या, नेक्स्ट क्वेश्चन को चलूंगा। फिर इस आधुनिक आवर्त सारणी में इस तत्व का आवर्त लिखिए। अब आवर्त देखो कितना हलवा क्वेश्चन पूछा है, कैसे आवर्त, मैं तो ये जानता हूं सर ग्यारह पहले ही बता दिया, ग्यारह तो मतलब शुरू के दस में तो आएगा ही नहीं, एक हाइड्रोजन हीलियम एक आवर्त खत्म, फिर लिथियम से चलूंगा नियान तक दूसरा आवर्त खत्म। अब जो नया बारी हो रहा है सर वो ग्यारह से चालू होता होगा, मतलब पक्का सर सोडियम के बारे में बात कर रहा है ये, पक्का ये किसके बारे में बात कर रहा है, सोडियम का, जो कि शुरुआत होता है किसका, तीसरे नंबर के आवर्त में। अंतिम कोष का इलेक्ट्रॉन कितना है सर, अंतिम कोष के इलेक्ट्रॉन की बात बात करूं मैं अगर, तो मुझे समझ में आता है सर अंतिम कोष के इलेक्ट्रॉन कितना है, एक है, ठीक है, अंतिम कोष का इलेक्ट्रॉन एक है, मैं लिख देता हूं यहां पर बच्चा दो आठ एक, अंतिम कोष का इलेक्ट्रॉन एक, नंबर आप कोष कितना है बच्चा, के एल एम चलूं सर तो मुझे तीसरा कोष में दिखाई दे रहा है, मतलब एक दो तीन, एक दो, देखो एक दो तीन कोष हो गया, तीन कोष मतलब तृतीय आवर्त, तृतीय आवर्त प्रथम, इसका क्या है भाई, अंतिम इलेक्ट्रॉन में मतलब कितना कोष है, एक, मतलब प्रथम वर्ग, अतः ये तृतीय वर्ग में रहेगा और, और क्या बच्चा, सॉरी तृतीय आवर्त में रहेगा और वर्ग नंबर एक में रहेगा, तृतीय आवर्त नंबर तृतीय होगा ये बच्चा, ठीक है, और वर्ग नंबर एक होगा, है ना सिंपल क्वेश्चन। ये होता है भाई आसान तरीका। इस पर थोड़ा सा और जोड़ देंगे ना तो और समझ में आएगा आपको, मैं और बताता हूँ, और एग्जांपल जितना कराऊंगा समझ में आ जाएगा बच्चा, लेकिन ज़्यादा वेराइटीज नहीं लाएंगे, जितना पूछा गया है वो करेंगे ताकि आपकी माइंड सेट भी अच्छा रहे और ये एग्जाम आप अच्छे से कर पाए ना, ठीक है। जितना आया था रिपीटेड क्वेश्चन भी है बच्चे इसमें, तो वो देख लेंगे साथ में और आपको क्वेश्चन का प्रैक्टिस कराते भी समझ में आ जाएगा। इस तत्व का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास लिखिए, ये लास्ट में पूछा है हलवा क्वेश्चन को शुरू कर दिए। तीन नंबर आपका कितना नंबर क्वेश्चन था भाई, चार में चार ये यहाँ से मिल गया, ठीक है। और देखो एक तत्व का परमाणु क्रमांक बारह है, क्या करूंगा भाई, बोलते ही साथ ही मुझे पहला काम क्या सर लिख देना है, बारह है सर, तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करूंगा तो मुझे पता चलेगा सर दो आठ और दो। अब कोई बोलेगा सर ये दो आठ दो कैसे करते हैं, तो भाई बोरबरी के कह, कहना क्या था, प्रथम कोष में दो इलेक्ट्रॉन आना मस्ट है, उसके बाद ही बढ़ता है, फिर आठ तक भरना रहता है, अगर आठ हो जाता है फिर आगे बढ़ता हूं, तो जैसे दो हो गया, फिर कितना बचा, दस बचा, दस में क्या कर सकता हूँ सर, दस में मैं आठ भरूंगा पहले, उसके बाद आगे बढ़ सकता हूँ, आगे कब बढ़ूंगा, तीसरे कोष में चलूंगा, तो ये हो जाएगा दो। अगर कोई बोलता सर ये कितना है, ये बोल देता अगर बाईस है करके, तो कैसे करता सर, दो घर भरता, फिर आठ भरता, फिर मैं कितना करता, फिर कितना बचा, दस हो गया, बाईस, देखो बाईस में दस यूज कर दिए ये दे, ठीक है, कितना बचा, बारह बचा। अब बारह को कैसे भरूंगा, यहाँ पर बारह लिख दूं क्या, नहीं, वो बोलता है कि अधिकतम आठ से ज्यादा हो ही नहीं सकती बोलता है, बोरबरी योजना बोलता है। और जो आपके पूरा जो नाइन्थ में जो आप पढ़े थे साइंटिस्ट, उन्होंने बोल दिया था कि अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन जो है आठ से ज्यादा होती नहीं बोला है। तो मैं क्या करूंगा भाई, तो सर यहाँ पर बारह तो भर नहीं सकता, तो यहाँ पर कितना भरूंगा, अधिकतम आठ भरूंगा। आठ भर दिया बारह में, तो कितना बचा सर, चार बचा, क्या है फिर चार आएगा। ये इस प्रकार से इलेक्ट्रॉनिक विन्यास किया जाता है, ठीक है। तो ये तो यहाँ तक की बात समझ में आ गई आपको। तो मैं चलता हूँ यहाँ पहले इस क्वेश्चन में आता हूँ, ठीक है बच्चा, <clears throat> ये यहाँ तक की बात समझ में आया। अब ये हुआ बारह, दो आठ दो कर दिया, फिर क्या समझ में आया सर, परमाणु क्रमांक बारह है, दो आठ दो कर दिया, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास हो गया, इसका Answer मिल गया मुझे सर, एक नंबर मिल गया, एक नंबर प्राप्त कर लिया मैं, ठीक है, ठीक है बच्चा। फिर इस तत्व को पहचान का लिखिए सर, मुझे बारह तक का पूरा याद है, पंद्रह तक याद है सर। सोडियम के बाद मैग्नीशियम आता है, मैग्नीशियम लिख दिया मैं, मैग्नीशियम लिख दिया, ठीक है। अब क्या समझ में आया सर, ये हो गया, ये हो गया। अब मैं कैसे लिखूंगा इसके बाद, अब मैं चलूंगा नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। ये बोलेगा आधुनिक आवर्त सारणी में इस तत्व के समूह की संख्या लिखिए और आधुनिक आवर्त सारणी में इस तत्व का आवर्त लिखिए। फिर से वही वाली बात जैसा पहले बोलता आया, अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉन कितना है, दो इलेक्ट्रॉन है। भाई ध्यान से देखो, अंतिम कोष में दो इलेक्ट्रॉन है, मतलब मैं क्या करूंगा सर, अंतिम कोष में इलेक्ट्रॉनों की संख्या बता दी कि किसको भाई, वर्ग को, और जितना नंबर ऑफ कोष है एक दो तीन, क्या बता दिया, तीन वर्ग। देखो तीन वर्ग बोल रहा हूं, सॉरी तीन आवर्त। हॉरिजॉन्टल लाइन किसको बोलते हैं, हॉरिजॉन्टल लाइन आपका आवर्त को। तो तीसरे नंबर के जो क्या है भाई, तीसरे नंबर के जो आपके कोष है उसमें इलेक्ट्रॉनों की संख्या बता दी किसको, वर्ग को। तो ये दूसरे वर्ग की, और एक दो तीन, तीन आवर्त, मतलब तीसरे आवर्त में ये रहेगा। चलो देख लो भाई मैग्नीशियम है क्या, देख लो, क्लियर कर लो। एक दो तीन तीसरे आवर्त, एक दो दूसरे वर्ग में, दूसरे वर्ग के क्या भाई, तीसरे आवर्त। ये बात हुई भाई क्लियर, समझ में आया बच्चा यहाँ तक का पूरा क्लियर? तो अगर और क्वेश्चन पूछ दिया जाए तो कैसे करेंगे भाई? हम देखेंगे सर कि अगर वो पूछ दिया, जैसे सिलिको, चलो फास्फोरस को उठा दिया है ना, फास्फोरस को उठा दिया, क्या बोलेगा, इसके बारे में पूरा डिटेल्स बताओ, फास्फोरस के पूछ दिया, या फिर किसी परमाणु क्रमांक, किसी तत्व का परमाणु क्रमांक पंद्रह है तो वो किसमें आएगा बोलेगा, ठीक है। तो देखो अभी तक तो वो चला है आर्गन तक चला है ज्यादा ज्यादा, या फिर कैल्शियम तक चला है, इधर से क्वेश्चन नहीं पूछा गया है। लेकिन बात की बात है, अगर इसमें चला गया तो ये पूछा पंद्रह, इसको पूछ दिया, हाँ ये तो पूछेगा ही सर। अगर ये इधर भी पूछता, इधर जैसे मैग्नीज के बारे में पूछता, तो भी अभी क्या होगा हम अभी चर्चा करेंगे मैग्नीज, और मैं बात करूंगा किसमें, मैग्नीज बोलता हूँ जी, चलो ये आपका ये वेनेडियम, चलो वेनेडियम और लेके चलूंगा फास्फोरस। वेनेडियम का परमाणु क्रमांक कितना होता है बच्चा देख लेंगे, चलो बता देता हूं मैं आपको। वेनेडियम का होता है तेईस, चलो ठीक है। अब वेनेडियम का तेईस है सर, और हमें बात करना है किसके बारे में, फास्फोरस के बारे में। तो क्या समानता नहीं मिलती है उसके बारे में चर्चा करते हैं। तो हमें क्या समझ में आता है सर, हमें ये समझ में आता है कि, कि ये जो है, इसको मिटा देता हूं, हाँ वेनेडियम कितना है भाई, तेईस है, और, और आपका पंद्रह नंबर का क्या है भाई, फास्फोरस है। तो सर इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करूं मैं इसका, तो चलो भाई पहले तो सस्ता को ही करेंगे, किसका, पंद्रह को, दो होगा सर प्रथम कोष, द्वितीय कोष आठ होगा, दस हो गया, कितना बचा बच्चा, पांच, कितना बच्चा बच्चा है ना, पांच, कितना हुआ भाई, के एल एम, तीन ही कोष हुआ। बात आती तेईस की, दो आठ दस हो गया, कितना बचा, तेईस में दस घटा दो तेरह बच गया, फिर कितना आ सकता है सर, आठ आएगा, कितना बचेगा फिर, तेईस, तेरह बचा, तेरह में आठ गया, फिर कितना बचा, पांच, काउंट कर लो, दो आठ हुआ दस, अट्ठारह, अठारह और पांच तेईस, ठीक। अब देखो यहां से कंफ्यूजन चालू होती है कि सर ये जो है, ये जो है अंतिम कोष में पांच पांच इलेक्ट्रॉन दिख रहा है मुझे, क्यों ये कैसे, देखो कैसे बराबर आ सकता है सर। आप बोलते हो अंतिम कोष के इलेक्ट्रॉन बताता है वर्ग को, तो पच पच है तो ये पांचवें वर्ग में आता है क्या दोनों, पांचवें वर्ग में आता है क्या दोनों? देखो भाई कैसे, एक दो, देखो एक दो तीन चार पांच, हाँ सर ये तो आ गया, वेनेडियम पांच में आ गया, लेकिन छह सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह चौदह पंद्रह नंबर में मुझे दिख रहा है क्या, फास्फोरस। अब ये क्या लॉजिक होगा, अब उस टाइम में कंफ्यूजन आएगी आपको, तो मैं बता दूं इसका ट्रिक कैसे, कैसे ट्रिक है सर, नंबर ऑफ कोष गिन लो भाई, काउंट कर लो कैसे, ये एक कोष, दो कोष, तीन कोष, चार कोष, इसमें देखो एक कोष, दो कोष, तीन कोष, जितना नंबर कोष का है वही क्या बताता है, वो बताता है आवर्त को, है ना। तो एक दो तीन, तो फास्फोरस में तीन आवर्त रहेगा बच्चा, तेईस वेनेडियम, इसमें चार आवर्त रहेगा सर। तो भाई देख लो, अब तीसरे तीसरे आवर्त देखो, एक दो तीन आवर्त में बात कर दिया तो ये होगा क्या भाई, ये होगा आपका फास्फोरस। लेकिन चार आवर्त बोल दिया तो क्या हो जाएगा सर, ये हो जाएगा वेनेडियम। बाकी सब वही है, इलेक्ट्रॉनिक विन्यास, सिंपल तरीका। तो कोई भी क्वेश्चन पूछ देगा तो आपको ये आसानी से बता देना है। अब आपके लिए होमवर्क दे देता हूं मैं, अगर आपको टाइम मिलता है तो कर लीजिएगा, कमेंट बॉक्स में आंसर दे सकते हैं। कैसे? अब मैं बोलूंगा किसके बारे में भाई, मैं बोलूंगा, मैं बता देता हूं मैग्नीज है ना, मैग्नीज का कितना है भाई देख लो, चलो आपको बता देता हूँ पच्चीस होता है सर, ठीक है पच्चीस। तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास करके बता देता हूँ, चलो दो आठ कितना होगा फिर आठ, फिर आठ होगा, दो आठ दस हुआ, अठारह हुआ, अठारह और आठ हो, ये हो जाएगा सात हो जाएगा। चलो ठीक है, यहां तक बता दिया, दो आठ पंद्रह, ठीक पच्चीस हुआ। अब इसका जोड़ीदार जो है चार आवर्त में है, ठीक है चार आवर्त, ऐसी ती, तीसरा आवर्त में कौन जाएगा सर, क्लोरीन जाएगा। कैसे, दो आठ और सात, ठीक है दो आठ और सात। अब ये होमवर्क है कि ये जो दो आठ सात और जो क्लोरीन वाला है, है ना, उसके अंतिम कोष में सात इलेक्ट्रॉन है, ठीक है, और इसमें इसमें भी सात इलेक्ट्रॉन, तो ये जो दोनों जो है कैसे अलग अलग आवर्त में है उसको आपको बताना है। ये तीसरे और चौथे आवर्त में है, वो क्यों है उसको बताना है, और ये किस पर बेस कर रहे हैं सर, ये कोष पर ही बेस्ड कर रहा है कि किस पर बेस्ड है, ये आपको बताना है। मैं पूरा क्वेश्चन में आंसर दे ही चुका हूँ, आपको ये बताना है कि इसमें के एल एम जो बताता था उसको आपको साइंटिफिक दृष्टि से आप आंसर कैसे देंगे, आप हिंदी में टाइप करके भी दे सकते हैं। वो क्यों इसमें क्या है कोषों में, इसमें क्या है भाई डिफरेंस है, इसको आपको बताना है। तो आपको कमेंट बॉक्स में बताना है भाई क्यों इसका आंसर है, ठीक है, ज़्यादा लंबा क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, सिंपल आपको बताना है क्यों ऐसा है। और ऐसी साथ में एक दो और कंपाउंड को लेके आपको, है ना, साथ में एक दो कंपाउंड जैसे कि किसका, जैसे मैं बता दिया मैग्नीज और किसका रिलेशन बता दिया, फास्फोरस का बता दिया, क्लोरीन और सॉरी फास्फोरस और वेनेडियम का बता दिया, मैग्नीज और आपका मैग्नीज और क्लोरीन का बता दिया। वैसे इसमें से जैसे ये आयरन है तो आयरन का जोड़ीदार कौन होगा उसको भी कमेंट में बताना है, ठीक है। चलो और कुछ क्वेश्चन देखते हैं सर, ये आया था ये कर दिए, ये भी कर लिए, और कुछ पूछा गया है। अब किसी तत्व का परमाणु संख्या का क्या है, पांच है, सात है और नौ है, वो क्या क्या तत्व होगा भाई, कौन सा तत्व अट्ठारह में होगा, कौन सा तत्व पंद्रह में होगा, कौन सा तत्व तेरह में होगा और कौन सा सत्रह में होगा, है ना। ये तो सिंपल है भाई, वो जैसा कि डील किया हूँ, ठीक। तो यहाँ तक की बात समझ में आए बच्चा, सिंपल सिंपल क्वेश्चन आया था भाई जिसको हमने हंस के टाल लिया, हंस के कर लिया बच्चा, ठीक है। तो एग्जाम चल आने वाला है भाई, तो इसके लिए मैं तो ऑल द बेस्ट का वीडियो भी बना चुका हूँ आपके लिए, और कैसे माइंडसेट रखना है इसके बारे में भी मैंने डिस्कशन कर ही रखा, फिर भी मैं अब आपको और बोल देता हूँ all the very very best बच्चा, अच्छे से रिवीजन करते रहना, पढ़ते रहना भाई, ठीक है। तो अब मिलते हैं बच्चा नेक्स्ट लेक्चर में। हमारा एग्जाम सीरीज मिशन जो कि खत्म हो चुका है आपके लिए हमारे लाए थे, और आगे आपको और जो भी जानकारी लेना है तो हमारे दिए गए नंबर पर चर्चा करिए, बिल्कुल डिस्कस करिए, बिल्कुल फ़ोन करिए, और हमारे वेबसाइट में भी बिल्कुल आप विजिट कर सकते हैं, यूट्यूब चैनल में आके हमारा प्लेलिस्ट देख सकते हैं बच्चा, ठीक है। तो मिलते हैं भाई नेक्स्ट लेक्चर में, धन्यवाद।